Preesha को अपने पास रखने के लिए Armaan ने की थी हर एक मुमकिन कोशिश और अब उन सारी कोशिशों का पर्दाफाश होते हुए नजर आने वाला है। दरअसल पुलिस स्टेशन में Armaan पहुंच चुका है, Preesha भी है, रुद्राक्ष भी है और यहाँ पर होगी Preesha से जुड़ी कई सारी बातें। रुद्राक्ष यहाँ पर पूछता हुआ नजर आएगा कि ये मेरी पत्नी है, मेरा इसका डिवोर्स नहीं हुआ है, तो तू किस बेसिस पर इसे अपनी पत्नी बता सकता है और इसकी शादी भी कैसे हो सकती है, क्योंकि ये अभी भी मेरी पत्नी है, इस पर मेरा पूरा हक है। और Armaan यहाँ पर पहले से ही जानता था कि रुद्राक्ष जब भी मिलेगा वो Preesha को अपनाने के लिए इस तरह की बातें ज़रूर करेगा, इसीलिए Armaan ने चली है बहुत ही सोची समझी चाल। और यहाँ पर Armaan की कॉन्स्पिरेसी आपको नज़र आने वाली है कि उसने कुछ डॉक्यूमेंट्स फोर्ज किए हैं, यानी कि कुछ डॉक्यूमेंट्स उसने नकली बनवाए हैं, जिससे ये शो करा है Armaan ने कि Preesha रुद्राक्ष का डिवोर्स हो चुका है और अब Preesha को किसी और से शादी करने के लिए किसी की परमिशन की ज़रूरत नहीं है और इसीलिए वो Armaan के साथ रह रही है अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से। ये सब कुछ Armaan ने उसी दौरान किया था जब उसने Preesha का किडनैप किया, तभी उसने नकली डॉक्यूमेंट्स बनवाए और रुद्राक्ष को हमेशा हमेशा के लिए उसकी लाइफ से निकाल बाहर फेंका। लेकिन यहाँ पर रुद्राक्ष जानता है कि वो उसकी Preesha है, वो उसका प्यार है, इसीलिए वो कभी भी उसे डिवोर्स तो दे ही नहीं सकता और ऐसे में भूल जाने की बात तो कहीं से आती ही नहीं है। अब ऐसे में देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग है जब Armaan की हरकतों का पता चल चुका है रुद्राक्ष को, और अभी तो रुद्राक्ष को ये नहीं पता कि Armaan ने Preesha की मेमोरी लॉस के लिए उसे दवाइयाँ दी हैं और Preesha को ये तक याद नहीं है कि वो खुद एक डॉक्टर है। तब क्या होगा इन सब का रिएक्शन, ये देखना होगा काफ़ी इंटरेस्टिंग। फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।